प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एस्ट्रो तक में। मैं हूं राखी मिश्रा और आज हम बात करने वाले हैं नवरात्रि के बारे में। नवरात्रि के साथ ही शुरू हो रहा है नव वर्ष विक्रम संवत 2080। चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से शुरू होता है नवरात्रि का ये महापर्व और इस बार ये महापर्व शुरू हो रहा है 22 मार्च यानी कि बुधवार के दिन और यह चलेगा पूरे 30 मार्च तक। इस बार नवरात्रि में ये शुभ संयोग है कि ना ही एक भी दिन घटा है और ना ही एक भी दिन बढ़ा है, यानी पूरे नौ दिन की नवरात्रि का ये महापर्व इस बार मनाया जाएगा। माँ इस बार बुधवार के दिन, माँ का आगमन जो है इस बार बुधवार के दिन हो रहा है, तो माँ नौका पे सवार होकर के आएंगी और इसके साथ ही माँ की जो विदाई होगी वो 30 मार्च को डोली में बैठ कर के होगी। तो नौका पे माँ का आना बहुत ही शुभ संकेत देता है, इससे आपके जीवन में सुख समृद्धि और शांति का वास भी होता है। इसके साथ ही बात करें अगर हम नव वर्ष की, तो नव वर्ष में इस बार के जो राजा हैं वो हैं बुध और मंत्री हैं शुक्र, तो इनका भी हमारे पूरे आ, साल भर पे बहुत ही शुभ प्रभाव पड़ेगा। इसके साथ ही जो प्रतिपदा का दिन होता है, इसी दिन की जाती है घट की स्थापना यानी कलश की स्थापना की जाती है और प्रथम दिन प्रतिपदा के दिन की जाती है माँ शैलपुत्री की पूजा। इस दिन आपको जो कलश स्थापना के लिए, घट स्थापना के लिए जो मुहूर्त है, जो समय निश्चित है, वो सुबह साढ़े छः बजे से लेकर के करीब सुबह सात बज के पचास मिनट तक के लिए है। अगर किसी कारणवश आप इस समय पे 22 मार्च को सुबह साढ़े छः से लेकर के सात पचास तक के बीच में घट स्थापना नहीं कर पाते हैं तो आप अभिजीत मुहूर्त में भी घट स्थापना कर सकते हैं। इसके बाद आपको करना क्या है, सुबह सवेरे स्नान आदि के बाद आपको अपने पूजा स्थल को साफ कर लेना है। चौकी पे एक लाल आसन बिछा करके आपको मां दुर्गा की एक प्रतिमा को स्थापित करना है।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
उसके बाद उनके सामने एक चावल की ढेरी लगाइए और मिट्टी के पात्र में आपको जौ बोना है और उसी के साथ साथ आपको उसमें एक कलश की स्थापना भी करनी है। लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो कलश की स्थापना की जाती है वो माँ के दाहिने तरफ की जाती है। इस कलश पे आपको कलावा बांधना है और कुमकुम से स्वस्तिक का चिन्ह भी ज़रूर अंकित करिए। इसके साथ ही आपको कलश में जल भरना है और उसमें सुपारी, अक्षत, और कुछ सिक्के भी ज़रूर डालने चाहिए। इसके साथ अब आपको क्या करना है, एक नारियल लेना है, जटा वाला जो नारियल होता है उसको एक चुनरी और कलावे से आपको लपेटना है और उसको इस कलश के ऊपर आपको स्थापित करना है। इसके साथ ही आपको देवी को धूप दीप दिया दिखा करके उनको फल और का भोग लगाइए। माँ शैलपुत्री को प्रथम दिन आपको घी का भोग ज़रूर लगाना चाहिए। इसके साथ ही आपको देवी सूक्त का पाठ करना चाहिए। आप दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं, दुर्गा चालीसा का पाठ किया जा सकता है। अगर किसी कारणवश आप पूरा दुर्गा सप्तशती का पाठ नहीं कर पाते हैं तो आपको देवी के सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ ज़रूर करना चाहिए। इसके साथ ही आप देवी के मंत्र ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चय इस मंत्र का जप भी कर सकते हैं। माँ का यह मंत्र जो है बहुत ही प्रभावशाली होता है। इस मंत्र का जप आपको रोज़ कम से कम 108 बार ज़रूर करना चाहिए। ये ज़रूरी चीज़ है। अगर आप बहुत सारी चीज़ों की व्यवस्था नहीं भी कर पाते हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपका भक्ति भाव, आपकी श्रद्धा। और वैसे भी ये Maa Durga की पूजा है, माँ की पूजा है, माँ की भक्ति और आराधना का समय है। तो माँ अपने भक्तों, अपने बच्चों से उनकी भक्ति और श्रद्धा से भी प्रसन्न हो जाती हैं। तो आप माँ की पूजा, माँ की आराधना पूरे भक्ति भाव से करिए। देखिए कैसे आपके सारे कष्ट Maa Durga ज़रूर दूर करेंगी। कमेंट बॉक्स में जय Maa Durga लिखना ना भूलिएगा और ऐसी ही जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए एस्ट्रो तक। Thank you so much. आप सभी का दिन शुभ हो।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।